हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे लहसनिया चाप, जिसमें एक लहसुन का बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आपको आएगा। सबसे पहले मैंने एक कप पानी डाला है, उसके अंदर रफली कटा हुआ प्याज, अदरक और तीन चार हरी मिर्चें ये डाली है मैंने। इसको छोटा कप पानी का है, इसको अच्छे से हमने कर लेना है, इसके अंदर बॉईल कर लेना है, मतलब जब तक पानी सूखे तब तक। दूसरी तरफ मैंने चाप की स्टिक उतार कर पानी रख के इसको भी 10-12 मिनट के लिए बॉईल करने के लिए रख दिया है। इधर हमारा पानी सूखता जा रहा है। इसमें ये देखिए प्याज बिल्कुल हमारा गल गया अच्छे से। इसको बिल्कुल हमने प्याज को गलाना है। पिंक कलर का भी हो गया और प्याज बिल्कुल गल गया है। पानी को अच्छे तरीके से सुखाना है। जब सूख जाए तो इसमें हम डेढ़ दो चम्मच के कोई भी आप जिसमें सब्जी बनाते हैं वो ऑयल डाल देंगे। इस, इसकी वजह ये है कि जब पानी सूख जाएगा तो प्याज नीचे ना लग जाए। अब हम अच्छे से इसको भून लेंगे इसके अंदर, ऑयल के अंदर। इसको भूनने के बाद इसमें आप देखेंगे जब भी आप ये सब्जी बनाएँगे, जब ये पहले पानी में की है फिर ऐसे इसके अंदर एक बड़ी हल्की सी खुशबू आएगी, बहुत अच्छी सी। इधर हमारी ये चाप हो गई हैं, इसको 12 मिनट हो चुके हैं करते हुए। तो इसको अब हम पानी में से निकाल के मैं एक छलनी में रख दूंगी ताकि इसका जो पानी है सारा ड्रेन हो जाए। चाप देख रहे होंगे आप, जब हम चाप को बॉईल करते हैं तो ये फूल जाती है। ये देखिए कितनी मोटी मोटी सी हो गई है। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस है इसको फ्राई करने का, आप चाहें तो इसको ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको काट के भी। मैंने ऑयल रखा है कढ़ाई में प्याज निकाल कर और उसको मिक्सी ग्राइंडर में मैंने डाला है और उसी के अंदर थोड़े से काजू 10-15 और 4-5 बादाम की गिरियाँ, जिनको बिल्कुल हल्का सा मैंने फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं करना, और उनको मैंने डाल लेना है उसी के अंदर जिसके अंदर प्याज हमने डाला था। एक स्टेप हम और करेंगे, उसी के अंदर हम प्याज को फ्राई करेंगे। 5-6 प्याज मैंने लिए हैं, 1 किलो ये है मेरी चाप है और मैंने 5-6 प्याज लिए हैं फ्राई करने के लिए। इनको बहुत अच्छे से हमने फ्राई करना है, ब्राउन करना है, काला नहीं करना है। ये देखिए ब्राउन हो गए हैं बहुत अच्छे से। तो इनको पिंक भी नहीं करना है हमने, काला भी नहीं करना, ब्राउन करना है, जैसे कि प्याज हमने बिरयानी वगैरह में डालते हैं। जब ये इस स्टेज पर आ जाएँगे प्याज तो हम गैस बंद कर देंगे, क्योंकि जब ये इस स्टेज पर आ जाते हैं तो काला होने में इनको टाइम नहीं लगेगा, ये बहुत जल्दी काले हो जाएँगे। तो इसको भी हम, जिसमें हमने अनियन डाले थे पहले किए हुए जो पानी में और बाद में ऑयल में, और ड्राई फ्रूट डाला था। ड्राई फ्रूट आप फ्राई करके अपनी मर्जी का और भी कुछ डाल सकते हो, उसके अंदर ही हम मिक्सी में डाल देंगे और इन सब चीज़ों को हम ग्राइंड करके रख लेंगे। फिर हम इसी ऑयल के अंदर कढ़ाई में चांपों को फ्राई कर लेंगे। मैंने पीसीस कट कर लिए, मेरी वो स्टील की कढ़ाई थी तो वो थोड़ा मुझे लग रहा था जैसे जल गई है, इसलिए मैंने कढ़ाई को चेंज कर लिया और ऑयल मेरा वही है। नहीं तो आप एक ही कढ़ाई का यूज़ करें, कोई दिक्कत नहीं है। उसी में मैं जितने आएँगे एक बार उतनी डालकर इनको फ्राई कर लूँगी। इनको डालने के आप एक आधा मिनट तक, एक डेढ़ मिनट तक आप बिल्कुल भी इनको हिलाएँगे नहीं। उसके बाद ये अपने आप ऊपर तो हो जाएँगे, अच्छे से हिल जाएँगे, चिपकेंगे नहीं, कुछ नहीं होगा। ये देखिए, ये मैंने दो बार में करके सारी चाप को फ्राई कर लिया है। ये अच्छी क्रिस्पी हो गई हैं। इसके बाद हमने एक स्टेप और करना है। इधर हम मसाला बनाएँगे, ड्राई मसाले जो हैं कुछ, इसमें मैंने जीरा डाला है, लौंग है, फूल है और मोटी इलायची है, छोटी इलायची है और दालचीनी। इसको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, ड्राई रोस्ट करना है हमने। इलायचियों के मुंह मैंने खोल दिए हैं ताकि अंदर के जो दाने हैं वो भी अच्छे से हो जाएं। बीच में मैंने आठ दस काली मिर्चें डाल दी हैं। इनको ड्राई रोस्ट करने के बाद मैं सारे मसाले को निकाल कर रख लूँगी। लेकिन इसी पैन में, क्योंकि अगर मैंने इसी पैन में डाला अजवाइन को भी तो जो बाकी चीज़ें हैं वो जल जाएंगी। इसी पैन में मैंने दालचीनी और फूल वगैरह रहने दिए हैं क्योंकि वो इतनी जल्दी नहीं जलते हैं। साथ में लौंग है, मैंने एक चम्मच अजवाइन डाली है और दो चम्मच भर के मैंने कस्तूरी मेथी डाली है। इसको भी हमने ड्राई रोस्ट कर लेना है। सब मसाले को हमने एक साथ ड्राई रोस्ट करना है। इसको जब ड्राई रोस्ट कर लो तो निकाल लो, नहीं तो ये जल जाएगी। करने के बाद अब हमने उनको ग्राइंड करके रख लेना है और एक कढ़ाई में मैंने अब डेढ़ कटोरी भर के बारीक कटा हुआ लहसुन डाला है। एकदम से पेस्ट जैसे ही मैंने बनाया हुआ है, बहुत बारीक है, तो चाहे तो आप पेस्ट भी बना लें। ये पेस्ट के जैसे ही मैंने बनाया है, थोड़ा सा कट किया था, फिर उसको मैंने हाथ से ही कूट कूट कर बारीक किया हुआ है। तो आप चाहें तो मिक्सी में भी कर लें। दूसरी तरफ हमने एक कटोरी कर्ड लिया है, उसके अंदर थोड़ा सा मैंने लाल दिग्गी मिर्च मिलाई है और दो चम्मच धनिया पाउडर मिलाया है। इसको पूरा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने और ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं करना है, ये कम मसालों में ही सब्जी बनने वाली है और बहुत टेस्टी बनेगी। इतने में हमारा लहसुन भून गया है, बहुत अच्छी सी उसकी खुशबू आने लगी है, उसका कलर भी बढ़िया हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इस इसके अंदर हम जो हमने मसाला दोनों प्याज वाला जो भुना था और फ्राई किया था और आलमंड वगैरह डाले थे, वो वाले जो हमने मिक्सी में पीसा हुआ मसाला ग्राइंड करके रखा है उसको हम डाल देंगे। ये मसाला इसमें डालने के बाद इस जग में भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, तो उसमें भी पानी डालकर हम इसके अंदर ही डाल देंगे। इस सारे मसाले को हम बिल्कुल अच्छे से हमने भून लेना है। ये मैंने पानी भी डाल दिया इसके अंदर, जग को वो वाला हिला के बहुत अच्छे से भून लेना है। इसके बाद हमने इसके इसके अंदर हमने जो हमने दही में वो लाल मिर्च, देगी मिर्च और वो घोल के रखा था धनिया पाउडर, वो हमने इसके अंदर मिला देना है और उसके अंदर हम फिर पानी डाल के इसके अंदर डाल देंगे ताकि हमारी कोई भी चीज़ वेस्ट ना जाए। इसको फिर हम अच्छे से भून लेंगे। तो हमें थोड़ा सा जो इसका कलर है वो लाइट लग रहा है, तो क्योंकि इसमें हमने ना टमाटर डाले हैं ना हल्दी डाली है, तो इसमें हम थोड़ी सी जो रंग वाली मिर्च आती है उसको हम एक भरा भरकर चम्मच वो डाल देंगे और इसको हम मसाले को अच्छे से भूनेंगे। इसको वैसे हमारी चीज़ें सब वो पहले की हुई हैं, फ्राई की हैं प्याज और वो भी दूसरा भी, तो लेकिन फिर भी हमें मसाले को भूनना पड़ेगा क्योंकि इसमें हमने दही वगैरह भी डाला है, तो हर चीज़ को अच्छे से भूनना पड़ेगा। इसकी हम भूनते भूनते हम साथ साथ भूनते जाएंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे नमक। ये देखिए कलर चेंज हो गया जब जब मसाला भून रहा है और इसका कलर बिल्कुल आ जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा आपने कुछ डाला है कि नहीं डाला। इसके अंदर जो हमने नमक डालने के बाद जो मसाला ग्राइंड किया है डेढ़ चम्मच भर के हम वो डाल देंगे। बनने के बाद अगर आप टेस्ट करेंगे आपको वो कम लगेगा तो आप और डाल सकते हैं। ये देखिए वो मसाला जो है उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा क्योंकि वो हमने ड्राई रोस्ट करके डाला। इसके बाद हम इसमें चांपों के जो पीस हमने फ्राई किए हैं वो डाल देंगे और बिल्कुल हल्के हाथ से इसको हम मिक्स करेंगे। सारे मसाले को मिक्स करने के बाद आप इसका कलर देखेंगे कि कितना हमने ना तो हल्दी डाली है ना इसके अंदर हमने टमाटर डाला है। आप देखें कलर कितना अच्छा इसका हो गया है। इसके बाद हम इसके अंदर एक छोटी टिक्की जो है वो बटर की डाल देंगे। छोटी टिक्की हमने बटर की डाली है। बटर के साथ ही हम साइडों पे जो है थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी इसलिए कि वैसे तो चाप जो पहले बॉयल्ड है फिर कुक है, लेकिन मसाले अच्छे से बीच में रच जाएं। हमने उसको फ्राई भी किया था, मसाले बस अच्छे से रच जाएं। तो ये देखिए इसको ढक के हम तीन चार मिनट तक पकाएंगे। इसके अंदर बटर भी रच गया है, सारे मसाले भी रच गए हैं। आप इसको किसी परांठे के साथ, नान के साथ खाएं। इसके ऊपर आप एक काम और करें, फ्रेश क्रीम या फ्रेश मलाई जो हो उसको आप ज़रूर डालें, उससे इसकी ग्रेवी और रिच बनेगी। अगर आपकी मर्जी हो तो डालें, आप नहीं भी डालें तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, डालेंगे तब भी बहुत अच्छा आएगा। तो ये काम आप कर सकते हो, इससे आपको बिल्कुल ढाबा स्टाइल कह लीजिए, स्ट्रीट फूड जैसी कह लीजिए, आपको बिल्कुल टेस्ट इसका आएगा। तो ये ग्रेवी चाप ग्रेवी जो लहसुनिया आप ज़रूर बनाएं, रेडी करें। और अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे CHANNEL को रिक्वेस्ट है लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Thank you friends.